नमस्कार, गुड इवनिंग, शुभ संध्या। घड़ी में रात के साढ़े आठ बजे हैं और हाजिर हैं हम एक बार फिर आपका अपना खेल कार्यक्रम स्पोर्ट्स कैन लेकर। मैं हूं धर्मेंद्र और आज हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ खेल पत्रकार मोना पार्थसारथी। मोना, स्वागत आपका।
धन्यवाद, सभी श्रोताओं को नमस्कार।
कानपुर में जो मोना आज हुआ वो इतिहास था, जादू था या करिश्मा था, क्या था?
निश्चित तौर पर आ, मतलब पहले दिन, दूसरे तीसरे दिन जब खेल नहीं हुआ तब किसी ने शायद अनुमान भी नहीं लगाया होगा कि इस मैच का इस तरीके से नतीजा निकलेगा और भारतीय टीम ऐसे हालात के अनुसार खुद को ढालते हुए ये मैच जीत जाएगी। वाकई में ये करिश्मा ही था।
हम आपसे ढेर सारी बात करेंगे इस खबर पर और तमाम खेल खबरों पर भी करेंगे चर्चा, लेकिन पहले अब सुर्खियां। भारत ने कानपुर क्रिकेट टेस्ट मैच में बांग्लादेश को सात विकेट से हराकर दो मैच की श्रृंखला दो शून्य से जीती। बांग्लादेश के खिलाफ टेस्ट श्रृंखला में जीत से डब्ल्यूटीसी तालिका में भारत की शीर्ष पर स्थिति और मजबूत। पेरू में आईएसएसएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में भारत के पार्थ राकेश माने ने दोहरी स्वर्णिम सफलता हासिल की और हॉकी इंडिया ने जर्मनी के खिलाफ होने वाली दो मैच की श्रृंखला के लिए 40 संभावित खिलाड़ियों का ऐलान किया। तो कानपुर में इतिहास रचा गया है, करिश्मा हुआ है और भारत ने बांग्लादेश को सात विकेट से हराकर दो टेस्ट मैच की श्रृंखला दो शून्य से जीत ली है। भारत को दूसरी पारी में जीत के लिए पंचानवे रन का लक्ष्य मिला था। मेजबान टीम ने यह लक्ष्य तीन विकेट खोकर हासिल कर लिया। सुनते हैं ये रिपोर्ट।
जिस टेस्ट मैच में करीब ढाई दिन का खेल बारिश की वजह से धुल गया हो, उस मैच में परिणाम निकलने की उम्मीद करना बेमानी था, लेकिन भारतीय टीम मुश्किलों से निखर कर जीतना जानती है। टीम इंडिया की जीत की खुशबू कल ही आने लगी थी, जब टीम ने ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए मेहमान टीम को पहली पारी के आधार पर बावन रन से पीछे छोड़ दिया था। जैसा कि कप्तान रोहित शर्मा भी कहते हैं कि जीत के लिए उनकी टीम 100 रन पर आउट होने का जोखिम उठाने के लिए भी तैयार थी।
The batters obviously with that mindset to buy into that thought of uh, going and getting the runs as quickly as possible. It was a risk that we were willing to take because when you're trying to bat like that, it's very easy that you can bundle out for a low score as well. Uh, but we were very much ready with that fact as well that even if we get all out 100, 150, you know, we wanted to give ourselves a chance to be in the game and try and get a result.
इस अविश्वसनीय जीत में युवा से लेकर अनुभवी खिलाड़ियों का भी पूरा योगदान रहा। बल्लेबाजी में यशस्वी जायसवाल ने खूब छाप छोड़ी। उन्होंने पहली पारी में न सिर्फ ताबड़तोड़ बहत्तर रन बनाए बल्कि दूसरी पारी में भी अर्धशतक जड़ा। Player of the match Yashasvi Jaiswal कहते हैं कि उनकी हर पारी बेहद खास है।
I was just thinking what can I do for my team and I should play like that. The situation was different in Chennai and the situation was different here. Then I was just trying to do what I should do for my team and I was trying my best. I think every game, every inning is important which I try my best what can I do and I prepare like that also.
इस श्रृंखला में टीम इंडिया ने अपने पड़ोसी बांग्लादेश का दो शून्य से सुपड़ा साफ कर दिया। इस जीत में अनुभवी अश्विन का भी खास योगदान रहा। Player of the series Ashwin ने नाजुक मौके पर पहले मैच में शतक जड़ा था तो दो मैच की सीरीज में ग्यारह विकेट लेकर गेंदबाजी में भी अपना पुराना असर छोड़ा। ग्यारहवीं बार प्लेयर ऑफ द सीरीज चुने गए अश्विन भारत की इस ऐतिहासिक जीत से गदगद नजर आए।
I'm so glad I've gotten here. I would like to retain that happiness and my own happy, peaceful sanctum. Winning games for the country and like again in that stint when Rahul Dravid was here, he meant, he used to mention you'll not remember the runs and the wickets that you take, but you'll definitely remember the memories that you create. So it does reflect upon for me. I would like to create greater memories with everybody inside that dressing room.
Jasprit Bumrah ने बांग्लादेश की दोनों पारियों को बिखेरने में बड़ी भूमिका निभाई है। कानपुर टेस्ट में छह विकेट लेने वाले दुनिया के सर्वश्रेष्ठ तेज गेंदबाज बुमराह कहते हैं कि कानपुर में विकेट लेना इतना आसान नहीं था, लेकिन चुनौतियों को स्वीकार करने में उन्हें मजा आता है।
It feels really good, but I was not, <laughs> I don't think about all those adjectives. It's really good to get this win.
अगर भारत ने पहली पारी में तेज बल्लेबाजी न की होती तो मैच का परिणाम निकलना मुश्किल था। इस रणनीति में केएल राहुल जैसे बल्लेबाज ने भी अपने आप को फिट किया और 43 गेंद में अड़सठ रन जोड़े। राहुल भी कहते हैं कि पहली पारी में टीम की रणनीति जल्दी जल्दी रन बनाने की थी।
Try and see what we can make out of the time that was left and uh, try and make this game interesting and try and see if we can pull off a victory here and challenge ourselves. So that's how we started, and I think bowlers did the job. And then the way Rohit and um, Jaiswal started, they'd set the tone for us.
World test championship के लिहाज से हर मैच बेहद जरूरी है। इसी को ध्यान में रखते हुए रोहित के जाबाजों ने जीत के लिए अपनी जान झोंक दी और आखिरकार कामयाबी ने टीम के आगे सजदे किए। मुकेश कुमार, स्पोर्ट्स कैन.
हर किसी ने उम्मीद छोड़ दी थी क्योंकि कल जो है मैच का चौथा दिन था और जब खेल शुरू हुआ तो ऐसा लग रहा था कि बांग्लादेश की टीम के सिर्फ तीन विकेट गिरे हैं, बांग्लादेश की टीम क्या करने जाएगी, कितना बड़ा स्कोर खड़ा करेगी। और उसके बाद तो और भी कमाल हुआ जब बांग्लादेश को हमारे गेंदबाजों ने आउट कर दिया।
बल्लेबाजी जो हुई, ऐसा लग रहा था कि 2020 भी नहीं, उससे कहीं आगे की बल्लेबाजी हम देख रहे हैं।
जी। निश्चित तौर पर जैसे हम पहले भी बात कर रहे थे कि जब दूसरे तीसरे दिन का खेल नहीं हुआ तो आमतौर पर टीमें जो है वो डिफेंसिव मोड में चली जाती हैं और एक मैच का रुख जो है वो ड्रॉ की तरफ़ होता नज़र आने लगता है। लेकिन जिस आक्रामक मानसिकता के साथ, और मुझे लगता है कि टीम थिंक टैंक ने ये पूरी सुनियोजित रणनीति बनाई थी कि इस तरीके से खेलना है।
हम्म।
और जैसे रोहित कह रहे थे कि सौ डेढ़ सौ पे भी अगर वो आउट हो जाते तो वो इसके लिए भी तैयार थे। मतलब इतना ज़्यादा भरोसा उन्हें अपने गेंदबाजों पर था कि वो बांग्लादेश को सस्ते में समेट देंगे और उनके एक सारे खिलाड़ी, चाहे वो यशस्वी जायसवाल हो, चाहे जसप्रीत बुमराह हो, चाहे रविंद्र जडेजा हो या आर अश्विन हो, सभी कसौटी पर खरे उतरे और बिल्कुल जैसे कप्तान और कोच गौतम गंभीर चाहते थे उसी के अनुरूप टीम ने प्रदर्शन किया। और जैसे कि हम जानते हैं विश्व टेस्ट चैंपियनशिप तालिका के लिए ये महत्वपूर्ण एक तरीके से कहा जाए सत्र की, लंबे टेस्ट सत्र की शुरुआत है। अभी हमें न्यूजीलैंड से भी खेलना है, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया पाँच टेस्ट मैचों की जो श्रृंखला है, तो जितनी ज़्यादा मैच प्रैक्टिस यहाँ खिलाड़ियों को मिलेगी उतना ही ऑस्ट्रेलिया दौरे से पहले कॉन्फिडेंस बढ़ेगा।
हम्म। बिल्कुल, और अगर हम बात करें तो क्या गेंदबाजी रही, क्या बल्लेबाजी रही और क्या फील्डिंग रही।
क्या कैच था रोहित शर्मा का?
जी, रोहित शर्मा का कैच और उसके साथ साथ मोहम्मद सिराज का कैच आप याद करें, क्या कमाल का प्रदर्शन किया।
निश्चित तौर पर,
ऑल आउट प्रदर्शन इसी को कहा जाता है और सचमुच इस प्रदर्शन के आधार पर हम कह सकते हैं कि टीम इंडिया डब्ल्यूटीसी जो चैंपियनशिप के लिए रैंकिंग है और जो पॉइंट्स हैं उसके, यूँ ही टॉप पर नहीं है।
निश्चित तौर पर। और जब से डब्ल्यूटीसी शुरू हुआ है, आप देखिए टॉप टू में भारतीय टीम ने दोनों फाइनल खेले हैं और इस बार भी काफी आगे चल रही है। और इस श्रृंखला के बाद ऑस्ट्रेलिया से जो गैप है वो थोड़ा और बड़ा किया होगा। और नजरें वही है कि जून में डब्ल्यूटीसी फाइनल खेलना है और जो दो बार की कसक रह गई है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की, वर्ल्ड कप जीतने की जो कमी थी वो पूरी हो चुकी है। अब टेस्ट जिसको कहते हैं, जो क्रिकेट पंडित हमेशा कहते हैं कि जो सर्वोपरि है, पिनेकल है, टॉप मोस्ट जो है खालिस क्रिकेट विशेषज्ञ जिसे मानते हैं, वहाँ पर अपनी अपना वर्चस्व कायम करना है, तो ये एक सुनहरा मौका है भारतीय टीम के साथ।
हम्म। जी।
और जो फॉर्म अभी चल रहा है उसको देखते हुए लगता है कि टीम बिल्कुल सही ट्रैक पे जा रही है।
बांग्लादेश बड़े बड़े सपने लेकर आया था भारत, क्योंकि पाकिस्तान को पराजित करके भारत की धरती पर पहुँचा था।
जी।
उधर अगर हम न्यूजीलैंड की बात करें तो उसकी धड़कनें और बढ़ गई होंगी, क्योंकि श्रीलंका से पराजित होकर वो भारत आ रहा है और भारत के साथ उसको टेस्ट श्रृंखला खेलनी है।
हाँ। और ये जो फॉर्म है भारतीय टीम का इस समय, इस बांग्लादेश जिस तरीके से पाकिस्तान को हरा कर आई थी, और अगर हम पहले दिन जाए, पहले दिन का खेल देखें तो बांग्लादेश ने एक अच्छी शुरुआत की थी चेन्नई में भी और यहाँ पर भी, लेकिन जिस तरीके से भारत ने उसको बाकी सारे हर विभाग में चारों खाने चित किया, निश्चित तौर पर न्यूजीलैंड टीम की जो पहले ही खिलाड़ियों की फिटनेस समस्याओं से जूझ रही है, यहाँ चिंताएं बहुत ज्यादा बढ़ गई होगी।
जी। जी, उधर आज एक बहुत अच्छा गेस्चर देखने को मिला जब विराट कोहली ने बांग्लादेश के खिलाफ दो टेस्ट की श्रृंखला में जीत के बाद मेहमान टीम के खिलाड़ी शाकिब अल हसन को अपने हस्ताक्षर वाला बल्ला तोहफे में दिया। शाकिब पहले ही बता चुके हैं कि विदेशी सरजमी पर यह उनकी अंतिम टेस्ट श्रृंखला है। बहुत ही अच्छा लम्हा था वो।
देखिए, दोनों लेजेंड्स हैं खेल के जिसको कहा जाए, और वाकई में ये जितनी मैदानी प्रतिद्वंद्विता वगैरह की हम बात करते हैं, लेकिन ऑफ the field इनकी जो कॉमरेडी है आपस में वो जबरदस्त होती है, और ये यहाँ वाकई में बहुत अच्छा जेस्चर देखने को मिला।
जी।
आपको याद होगा कि एक बार जसप्रीत बुमराह और शाहीन शाह आफरीदी के बीच में भी ऐसा ही एक दृश्य हमें देखने को मिला था। तो जितना जो आउटसाइड नॉइज जिसको हम कहते हैं वो होता है, मुझे नहीं लगता खिलाड़ियों पे उसका बहुत ज्यादा असर पड़ता है। आपस में वो एक स्पोर्ट्समैनशिप के साथ खेलते हैं और उसी का मुजाहिरा आज विराट कोहली और शकीब अल हसन के बीच उस लम्हे में देखने को मिला।
जी, और आप बात कर रही थी डब्ल्यूटीसी तालिका की, तो बांग्लादेश के खिलाफ दो शून्य की टेस्ट श्रृंखला जीत ने विश्व टेस्ट चैंपियनशिप डब्ल्यूटीसी तालिका में भारत की शीर्ष पर स्थिति और मजबूत कर दी है। कानपुर टेस्ट मैच की जीत के साथ भारत ने अपने अंक प्रतिशत में सुधार करते हुए इसे चौहत्तर दशमलव दो चार तक पहुंचा दिया। ऑस्ट्रेलिया बारह मैचों में आठ जीत के साथ दूसरे स्थान पर है, श्रीलंका तीसरे, इंग्लैंड चौथे स्थान पर है। भारत पिछले बारह साल से घर में टेस्ट श्रृंखला नहीं हारा और यह टीम की लगातार अट्ठासवीं श्रृंखला जीत है। उधर क्रिकेट से एक और खबर है, लखनऊ में ईरानी ट्रॉफी क्रिकेट मैच के आज पहले दिन का खेल समाप्त होने तक रणजी चैंपियन मुंबई ने शेष भारत के खिलाफ चार विकेट पर दो सौ सैंतीस रन बना लिए थे। कप्तान अजिंक्य रहाणे छियासी रन और सरफराज खान चौवन रन बनाकर खेल रहे हैं। शेष भारत के लिए अब तक मुकेश कुमार ने तीन और यश दयाल ने एक विकेट लिया है। अब बात निशानेबाजी की। पेरू के लीमा में चल रही आईएसएसएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में भारत के पार्थ राकेश माने ने दोहरी स्वर्णिम सफलता हासिल की है। भारत अब तक पांच स्वर्ण पदक के साथ चैंपियनशिप में शीर्ष पर बना हुआ है। सुनते हैं ये रिपोर्ट।
निशानेबाजी में विश्व पटल पर भारत का दबदबा जारी है। ओलंपिक में जहां सीनियर खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन किया, वहीं अब जूनियर खिलाड़ी आईएसएसएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में अपनी छाप छोड़ रहे हैं। इसी कड़ी में पार्थ राकेश माने ने 10 मीटर एयर राइफल में व्यक्तिगत और टीम इवेंट में स्वर्ण पदक जीतकर जूनियर विश्व चैंपियन का खिताब अपने नाम किया। 16 साल के पार्थ माने ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए 24 शॉट फाइनल में दो सात अंक हासिल किए और चीन के मौजूदा जूनियर एशियाई चैंपियन हुआंग को दशमलव सात अंक से पछाड़ दिया। भारत के अन्य निशानेबाजों में अजय मलिक ने पांचवां और पंद्रह साल के अभिनव शॉ ने सातवां स्थान हासिल किया। पार्थ ने 10 मीटर एयर राइफल व्यक्तिगत खिताब जीतने के बाद अजय मलिक और अभिनव शॉ के साथ मिलकर पुरुषों की 10 metre air rifle team event में एक हजार आठ सौ तिरासी दशमलव पांच अंक हासिल कर अमेरिका और जर्मनी को हराकर टीम स्वर्ण जीता। भारत को गौतमी भानोट, शांभवी क्षीरसागर और अनुष्का ठाकुर ने जूनियर महिला टीम इवेंट में 10 मीटर एयर राइफल में दिन का तीसरा स्वर्ण पदक दिलाया। प्राची प्रिया, स्पोर्ट्स कैन.
तो हमारे शूटर्स न सिर्फ कहें कि सीनियर लेवल पर बल्कि जूनियर लेवल पर भी लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं और ये जता रहे हैं कि भविष्य भी भारत का उतना ही सुरक्षित है शूटिंग में।
निश्चित तौर पर आप देखिए रियो और टोक्यो की नाकामी के बाद जिस तरीके से पेरिस में शूटिंग में पदक आए हैं भारत की झोली में उम्मीद जगी है और जूनियर स्तर से ही यहाँ ओलंपिक मेडलिस्ट भविष्य के निकलते हैं, तो ये बहुत ही एक अच्छा संकेत भारतीय टीम के लिए।
जी, और उधर हॉकी इंडिया ने विश्व चैंपियन जर्मनी के खिलाफ होने वाली दो मैच की श्रृंखला की तैयारी के लिए बेंगलुरु में सीनियर पुरुष राष्ट्रीय कोचिंग शिविर में 40 संभावित खिलाड़ियों का चयन किया है। यह शिविर 1 से 19 अक्टूबर तक चलेगा। जर्मनी के खिलाफ श्रृंखला इस महीने के आखिर में दिल्ली में होनी है। मैच 23 और 24 अक्टूबर को मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम पर खेले जाएंगे और एक तरह से कहें तो लंबे समय बाद दिल्ली में वापसी हो रही है।
देखिए बिल्कुल बिल्कुल, मुझे तो बहुत ज्यादा खुशी हो रही है कि 11 साल बाद दिल्ली में मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम पर हॉकी खेली जाएगी, हॉकी मैच देखने को मिलेगा और वो भी विश्व चैंपियन जर्मनी के खिलाफ। तो बहुत ही, और ये पी आर श्रीजेश के बाद का एरा है भारतीय हॉकी में, तो देखना होगा कैसा प्रदर्शन रहता है।
निश्चित रूप से, लेकिन अगर हम कहें तो जो ये मुकाबले होंगे, दो मैचेस होंगे, ये निश्चित रूप से दिल्ली में जो हॉकी का एक ट्रेंड रहा है उसकी वापसी में एक बड़ी भूमिका निभा सकता है।
हम्म। बहुत, और ये अच्छी टीम के खिलाफ मुकाबले हैं, ऐसे कोई कमजोर मुकाबले नहीं है।
जी।
और भारतीय टीम अभी हॉकी का एक यूफोरिया है, पेरिस में हम पदक जीत के आए हैं, एशियन चैंपियंस ट्रॉफी हमने जीती है, खिलाड़ियों को लोग पहचानने लगे हैं और यहाँ पर उस लोकप्रियता को भुनाने का एक बहुत ही सुनहरा मौका है।
फुटबॉल से एक खबर, मुंबई में इंडियन सुपर लीग आईएसएल में कल मेजबान मुंबई सिटी एफसी का मुकाबला बेंगलुरु एफसी से होगा। इस समय हैदराबाद और चेन्नईयन एफसी का मुकाबला चल रहा है जो शून्य शून्य की बराबरी पर है। और अब घड़ी की सुइयां कह रही हैं कि आज के हमारे स्पोर्ट्स कैन कार्यक्रम का समय समाप्त हो रहा है। तो मोना, स्टूडियो में आने के लिए, हमसे बातचीत के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया।
दोस्तों, आपसे फिर मुलाकात होगी कल नई खेल खबरों के साथ। मुझे भी दीजिए अनुमति। नमस्कार।